हेलो दोस्तों, हमारे चैनल Vs online tips में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। अटल बिहारी वाजपेयी विश्वविद्यालय बिलासपुर यानी कि बिलासपुर यूनिवर्सिटी में स्नातकोत्तर यानी पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए ऑनलाइन फॉर्म ओपन हो गया है। अगर दोस्तों M A, M S C, M com या पी जी डी सी या एल एल बी जैसे कोर्सेज में अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो उसके लिए आपको ऑनलाइन फॉर्म भरना होगा। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि आप अपने मोबाइल से ऑनलाइन फॉर्म कैसे भरेंगे। इसके साथ ही आपका जो है पहला मेरिट लिस्ट कब आएगा, कब तक जाके आपको जो है कॉलेज में एडमिशन लेना है, सारा डिटेल सारा डिटेल इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में होने वाली है। दोस्तों इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखें। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि दोस्तों इस चैनल के माध्यम से आपको टाइम टू टाइम पूरा जानकारी मिल जाएगी। बिलासपुर यूनिवर्सिटी में पीजी का ऑनलाइन फॉर्म भरने के लिए आपको सबसे पहले मोबाइल के ब्राउजर को ओपन करेंगे। सर्च टैब पर आकर आपको बिलासपुर यूनिवर्सिटी लिख के सर्च करना होगा। इसके बाद दोस्तों हमारे सामने यहाँ पर बिलासपुर यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल वेबसाइट दिख जाएगी। आपको यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार से वेबसाइट ओपन हो जाता है। दोस्तों इस पेज में आपको थोड़ा सा नीचे आना होगा। यहाँ पर क्विक लिंक लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर क्लिक करना है। थर्ड नंबर पर आपको ऑनलाइन एडमिशन 2022 लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर क्लिक कर देना होगा। इस प्रकार से आपको जो है एडमिशन का पेज ओपन हो जाता है। सबसे पहले इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन देख सकते हैं। दोस्तों स्नातकोत्तर प्रथम सेमेस्टर एवं पीजी डिप्लोमा पाठ्यक्रमों में जो है एडमिशन का पूरा शेड्यूल है। सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं ऑनलाइन माध्यम से आपको जो है रजिस्ट्रेशन कराना है। रजिस्ट्रेशन का जो डेट है तेरह सात दो हज़ार बाईस यानी आज से शुरू हो रहा है। दोस्तों लास्ट डेट की बात करें तो यहाँ पर जो है इकतीस जुलाई तक एडमिशन फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। दोस्तों एक से दो जुलाई के बीच आपका पहला मेरिट लिस्ट जारी हो जाएगा, जिसमें आप जो है चार जुलाई तक एडमिशन ले सकते हैं। दोस्तों अगर सीट खाली रह जाती है तो पाँच अगस्त को आपका दूसरा मेरिट लिस्ट जारी हो जाएगा, जिसमें आप आठ अगस्त तक एडमिशन ले सकते हैं। इसके इसके बाद ही दोस्तों सीट अवेलेबल रह जाती है तो दस अगस्त को आपका थर्ड मेरिट लिस्ट जारी हो जाएगा, जिसमें आप तेरह अगस्त तक एडमिशन ले सकते हैं। इस प्रकार से फ्रेंड्स यह पूरा शेड्यूल आप देख सकते हैं।
दोस्तों
फॉर्म भरने के लिए इस पेज में आपको सिंपली ऊपर आना होगा। यहाँ पर थ्री लाइन है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस प्रकार से बहुत सारे ऑप्शन ओपन हो जाते हैं। यहाँ पर नीचे आपको जो है रजिस्टर्ड का ऑप्शन दिख रहा होगा, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप रजिस्टर के बटन पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार से रजिस्टर करने का ऑप्शन ओपन हो जाता है। सबसे पहले यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर देना होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है पासवर्ड बनानी होगी। पासवर्ड कुछ इस तरीके से बनाएंगे जो आपको याद हो, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जब लॉगिन करेंगे तो आपको पासवर्ड की जरूरत पड़ने वाली है। पासवर्ड यहाँ पर कंफर्म कर देंगे। उसके बाद नीचे आपको अपना जो है ईमेल आईडी डाल देना होगा। दोस्तों यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर, पासवर्ड और ईमेल आईडी डाल लेने के बाद यहाँ पर रजिस्टर के बटन पर आप क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप रजिस्टर के बटन पर क्लिक करेंगे हमारे सामने इस प्रकार से एक नया पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं your application details fill your application लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन है, इसको आप चाहें तो आप बड़े ध्यान से पढ़ लेंगे। नोटिफिकेशन पढ़ने के बाद आपको सिंपली नीचे आना होगा। नीचे आने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर I agree and accept का बटन दिख रहा है, यहाँ पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है।
जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके सामने कोर्स का पूरा डिटेल आ जाएगा। सो दोस्तों यह जो है आप देख सकते हैं, अगर आप पीजी में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको सिंपली नीचे आना होगा। फ्रेंड्स यहाँ पर नीचे आएंगे तो देख सकते हैं एमए का यहाँ पर पूरा सभी सब्जेक्ट का यहाँ पर नाम लिखा हुआ आ रहा है। साथ ही एमएससी यहाँ पर जो बॉटनी, जूलॉजी, फिजिक्स, केमिस्ट्री सभी के यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। साथ ही यहाँ पर पीजीडीसीए का भी यहाँ पर ऑनलाइन फॉर्म भरा रहा है और एलएलबी का भी ऑनलाइन फॉर्म भरा रहा है। तो ऑनलाइन फॉर्म भरने के लिए यहाँ पर yes register for PG course लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना होगा। उसके बाद फ्रेंड्स हमारे सामने एक नया पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पर पूछा जा रहा है कि क्या आप 2022 में यूजी यानी आपका जो स्नातक 2022 में हुआ है, तो अगर हुआ होगा तो यस पर क्लिक करेंगे और नीचे दोस्तों आपको अपना रोल नंबर डाल देना है। अगर दोस्तों यहाँ पर जो रोल नंबर डाल के आपको सर्च रोल नंबर पर क्लिक करेंगे तो आपको जो है डिटेल आ जाएगा, वहाँ से आप अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ करने का एक फायदा यह है कि आपको जो है कुछ इन्फॉर्मेशन पहले से ही भरा आ जाएगा, उसमें आपको जो है भरना नहीं पड़ेगा। अगर दोस्तों आप जो है नो करते हैं तो इस प्रकार से आपका जो है फॉर्म ओपन होता है। यहाँ पर आपको जो है proceed with manual form fill up लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर क्लिक कर देना होगा। उसके बाद दोस्तों इस प्रकार से आपका फॉर्म का जो पूरा डैशबोर्ड ओपन हो जाता है। सबसे पहले देख सकते हैं चार स्टेज में आपको फॉर्म कंप्लीट करना होगा। सबसे पहले एकेडमिक डिटेल आपको भरनी होगी, उसके बाद पर्सनल डिटेल, फिर कॉलेज सिलेक्शन और लास्ट में आपको पेमेंट करना होगा। उसके बाद फ्रेंड्स इस पेज में आपको थोड़ा सा नीचे आना होगा। यहाँ पर यूजी और पीजी सिलेक्ट करने के लिए ऑप्शन दिया जा रहा है। तो आप पीजी कोर्स में अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पर पीजी कोर्स पर आपको जो सिलेक्ट करना पड़ेगा। उसके बाद नीचे आपको डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट करना है। सबसे पहले आप अपने डेट ऑफ बर्थ के डे सिलेक्ट करेंगे, मंथ सेलेक्ट करेंगे और, और ईयर सेलेक्ट कर देंगे। इसके बाद आपका एज इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा। नीचे दोस्तों आपको अपना जेंडर सेलेक्ट करना है, मेल फीमेल जो भी है आप अपना जेंडर सेलेक्ट कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर कैटेगरी सिलेक्ट करनी पड़ेगी, U R, O B C, S C, S T जो भी है यहाँ से आप अपना कैटेगरी सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जो है फिजिकल डिसेबिलिटी है तो आपको यस पर क्लिक करना है, नहीं तो आपको नो पर क्लिक करना पड़ेगा। उसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पर अंतिम स्नातक उत्तीर्ण परीक्षा लिखा हुआ आ रहा है। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं यूजी ऑटोमेटिक यहाँ पर सिलेक्ट आ रहा है, यानी कि आप पीजी का फॉर्म डाल रहे हैं तो आपको यहाँ पर यूजी का पूरा डिटेल डालना पड़ेगा। सबसे पहले यहाँ पर जो स्ट्रीम सेलेक्ट करना है, यानी साइंस से किए थे, कॉमर्स से किए थे, आर्ट्स या बीसीए, लॉ जो भी से आप अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किए थे उसके यहाँ पर सिलेक्ट कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर जो है ईयर ऑफ पासिंग, कौन से ईयर में आप पास आउट हैं उसको आप यहाँ पर सिलेक्ट करना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है रिजल्ट सिलेक्ट करना है, आप जो है पास आउट हैं कि फेल हैं जो भी हैं आप यहाँ से सिलेक्ट कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना बोर्ड सिलेक्ट यानी यूनिवर्सिटी सिलेक्ट करनी पड़ेगी। आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है अटल बिहारी वाजपेयी यूनिवर्सिटी देखने को मिल जाएगी। आप जो भी यूनिवर्सिटी से अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किए हुए हैं उस यूनिवर्सिटी को सिलेक्ट कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर आप अपने कॉलेज के जो रोल नंबर है उसको यहाँ पर डाल देंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है टोटल एग्रीगेट मार्क्स आपको डालनी पड़ेंगी कि जो है तीनों साल में कितना नंबर का यहाँ पर शो होता है और तीनों साल को मिलाकर कितना नंबर मिला हुआ है, यानी एग्रीगेट आपको मार्क्स डालनी पड़ेगी। यह सभी इन्फॉर्मेशन आपको जो है ग्रेजुएशन के रिजल्ट पर देखने को मिल जाएगा।
उसके बाद यहाँ पर परसेंटेज ऑटोमेटिक शो हो जाएगी, नीचे आएंगे और सबमिट के बटन पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद दोस्तों हमारा एकेडमिक डिटेल है वह कंप्लीट हो जाता है। अब हमें यहाँ पर पर्सनल डिटेल भरनी पड़ेगी। नीचे दोस्तों आपको अपना जो है आवेदक का नाम लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर आपको अपना पूरा नाम लिख देना होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना ब्लड ग्रुप डाल देना है। यहाँ पर आपको अपना व्हाट्सएप का नंबर देना पड़ेगा और नीचे आपको ईमेल आईडी पहले से ही देखने को मिल जाएगी। उसके बाद दोस्तों नीचे आपको अपना जो है फादर्स नेम डालनी होगी। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना मदर्स नेम डाल देना होगा। उसके बाद यहाँ पर मैरिटल स्टेटस यानी आपको जो वैवाहिक स्थिति देख सकते हैं। अगर आप अनमैरिज हैं तो यहाँ पर अनमैरिड लिखा हुआ आ रहा है। अगर दोस्तों आप जो मैरिज है तो यहाँ पर आपको मैरिज सिलेक्ट कर देना है। इसके बाद आप यहाँ पर धर्म देख सकते हैं, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई जो भी है आपको अपना धर्म सिलेक्ट करना पड़ेगा। यहाँ से आप अपना जो है राज्य सिलेक्ट कर देंगे कि आप किस राज्य से हैं, छत्तीसगढ़ से हैं कि अदर स्टेट से हैं। यहाँ से आप अपने स्टेट सिलेक्ट कर देंगे। उसके बाद नीचे आपको अपना जो डिस्ट्रिक्ट यानी जिला सिलेक्ट करना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों नीचे आपको जो अपना पूरा पता दे देना है, यानी आपको अपना एड्रेस लिख देना होगा। नीचे आपको जो है पिन कोड मांगा जा रहा है तो आप अपने एरिया यानी पिन कोड डाल देंगे। अगर दोस्तों आप छत्तीसगढ़ के मूल निवासी हैं तो यस पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ से राष्ट्रीयता यानी यहाँ पर आपको जो है इंडियन सेलेक्ट कर देना होगा। अगर दोस्तों आप मिनॉरिटी कम्युनिटी यानी अल्पसंख्यक के अंतर्गत आते होंगे तो यस पर क्लिक करेंगे, नहीं तो आपको नो पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर नीचे आपको अपना मोबाइल नंबर देखने को मिल जाएगा। इसके बाद यहाँ पर जो है विशेष श्रेणी पर जैसे क्लिक करेंगे, अगर दोस्तों आप फ्रीडम फाइटर हैं या सैनिक वर्ग पे आते हैं तो यहाँ से सिलेक्ट करेंगे, नहीं तो आपको नॉन पर सिलेक्ट कर देना होगा। यहाँ आप अपने लोकल गार्जियन का नाम लिख देंगे, उसका मोबाइल नंबर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर क्लास टेंथ का आपको रोल नंबर डालना होगा और यहाँ पर वेटेज पर जैसे ही क्लिक करेंगे आप यहाँ पर देख सकते हैं, अगर दोस्तों एनसीसी या खेलकूद जैसे प्रतियोगिता में आप भाग लिए हैं, आपके पास सर्टिफिकेट है तो आप इन सभी में से किन्हीं जो सर्टिफिकेट मिला होगा उसको सिलेक्ट कर देंगे, नहीं तो दोस्तों आपको जो नॉन पर सिलेक्ट करना पड़ेगा। इसके बाद दोस्तों आपको सारा डिटेल चेक कर लेना है और नीचे सेव का बटन दिख रहा है, यहाँ पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको जो है पर्सनल डिटेल भी कंप्लीट हो जाता है। अब यहाँ पर आपको जो है कॉलेज सिलेक्शन करना पड़ेगा। दोस्तों ये सभी इन्फॉर्मेशन आपको बड़े ध्यान से पढ़ लेना है। पढ़ने के बाद आपको इस पेज में नीचे आना पड़ेगा और यहाँ पर आप देख सकते हैं I agree and accept लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर कहा जा रहा है कि कॉलेज सिलेक्ट करने से पहले आप अपना एकेडमिक डिटेल और पर्सनल डिटेल चेक कर सकते हैं। दोस्तों कॉलेज सिलेक्ट करने के बाद आप इसमें किसी भी प्रकार की सुधार नहीं कर पाएंगे, इसीलिए आप जो भी पहले इन्फॉर्मेशन डाले हैं उन सभी इन्फॉर्मेशन को आपको अच्छे से चेक कर लेना होगा। उसके बाद दोस्तों इस पेज में आपको नीचे आना होगा और यहाँ पर देख सकते हैं apply for other college course subject लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर आपको जो है क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों हमारे सामने इस प्रकार से कॉलेज सेलेक्ट करने का ऑप्शन ओपन हो जाता है। सबसे पहले कोर्स एग्जाम लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर क्लिक करेंगे। आप जिस कोर्स में अप्लाई करना चाहते हैं, यानी दोस्तों आप जो भी कोर्स में पीजी करना चाहते हैं उस कोर्स को आपको सिलेक्ट कर देना है, जैसे M A, M S C, P G D C, L L B जो भी आप करना चाहते हैं। जैसे कि दोस्तों मेरे को एम एस सी केमिस्ट्री में फॉर्म अप्लाई करना है तो एम एस सी केमिस्ट्री यहाँ पर सिलेक्ट कर दूंगा। उसके बाद नीचे आएंगे तो कॉलेज टाइप पे आपको क्लिक करना है। अगर आप जो गवर्नमेंट कॉलेज में लेना चाहते हैं या प्राइवेट कॉलेज में लेना चाहते हैं आप यहाँ से सिलेक्ट कर देंगे।
कॉलेज सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ से डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट कर देंगे। देख सकते हैं बिलासपुर, गौरेला पेंड्रा, कोरबा, मुंगेली, तो ये सभी डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर यूनिवर्सिटी के अंतर्गत आते हैं। तो जहाँ भी आपको जो है कॉलेज करना होगा उस डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं उस डिस्ट्रिक्ट में कितने कॉलेज है, यहाँ पर कॉलेज के लिस्ट पे आ जाएगी। सो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं गवर्नमेंट में बिलासपुर में एक ही जो है पीजी कॉलेज है। तो यहाँ से मैं जो है गेट सब्जेक्ट के बटन पर क्लिक कर देता हूँ। नीचे दोस्तों यहाँ पर पूरे जो इन्फॉर्मेशन है आ जाएंगे, यानी कि जो भी आप कोर्स सेलेक्ट किए हुए हैं उस कोर्स में कितने सारे सब्जेक्ट हैं यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। अगर दोस्तों आप एम ए सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर आपको जो कुछ एडिशनल जो सब्जेक्ट्स लेने के ऑप्शंस आ जाएंगे। सो दोस्तों आपको देखना होगा आपके जो सब्जेक्ट के हिसाब से ही वहाँ पर जो है कोर्स आते हैं। सो एम ए, एम एस सी जो भी कोर्स है उसको अपने अकॉर्डिंग ही आपको जो है सब्जेक्ट को सिलेक्ट करना पड़ेगा। कुछ कंपलसरी सब्जेक्ट हैं जिसको आप जो है चेंजेस नहीं कर पाएंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर एग्री एंड सेव का बटन दिख रहा होगा, यहाँ पर आपको सिंपली क्लिक कर देना होगा। इस प्रकार से दोस्तों आपका जो है कॉलेज सिलेक्शन वह कंप्लीट हो जाता है। इसके बाद दोस्तों आपको जो है पेमेंट करना पड़ेगा। पेमेंट करने के लिए यहाँ पर पे नाउ पर क्लिक कर देंगे। दोस्तों यहाँ पर पेमेंट गेटवे चुनने के लिए कहा जा रहा है तो यहाँ पर पे विथ पर क्लिक करेंगे। आप देख सकते हैं एच डी एफ सी जो है बैंक जो डेबिट कार्ड है, क्रेडिट कार्ड है, दोनों यहाँ से आप जो है ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपके पास अदर जो एटीएम कार्ड होगा तो यहाँ पर अदर डेबिट कार्ड पर आपको सिलेक्ट करना होगा। दोस्तों आप चाहें तो नेट बैंकिंग या यूपीआई के थ्रू भी आप अपना पेमेंट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको पचास रुपये का पेमेंट करना पड़ेगा। जी दोस्तों अदर बैंक डेबिट कार्ड पर क्लिक करेंगे, यहाँ से आपको अपने जो कार्ड का नंबर डालना होगा, एक्सपायरी डेट डालनी होगी, सीवीसी नंबर डालना होगा और यहाँ पर I am I am not robot पर आप जो है टिक मार्क करेंगे और प्रोसीड के बटन पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद दोस्तों आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को आपको जो वेरीफाई करा लेना होगा और पेमेंट जो है कंप्लीट कर लेना होगा। पेमेंट सक्सेसफुल हो जाने के बाद इस प्रकार से आप दोबारा अपने डैशबोर्ड पर आ जाएंगे। आप देख सकते हैं दोस्तों जो आपने जो कॉलेज सेलेक्ट किया हुआ है उस वह कॉलेज यहाँ पर शो होने लगेगा। आपको दोस्तों एक से अधिक कॉलेज आप सिलेक्ट कर सकते हैं या एक से अधिक कोर्सेज में भी आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए यहाँ पर apply for college course subject fee लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर क्लिक करेंगे, आपके सामने वही कॉलेज सिलेक्शन वाला ऑप्शन दोबारा ओपन हो जाता है। सबसे पहले आप अपना कोर्स सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद जो है प्राइवेट कॉलेज या गवर्नमेंट कॉलेज चाहते हैं उस सभी सारा डिटेल आपको जो है डाल देना होगा। उसके बाद यहाँ पर गेट सब्जेक्ट पर क्लिक करेंगे, वही सारा सब्जेक्ट आ जाए दोस्तों वही सारा सब्जेक्ट आ जाएगा जो कोर्स में आप जो है सिलेक्ट किए थे। उसके बाद दोस्तों यहाँ एग्री एंड सेव के बटन पर क्लिक कर देंगे। दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ से आपको जो है दोनों कॉलेज ऐड हो गए। आप चाहें तो जो है बहुत सारे कॉलेज को भी ऐड कर सकते हैं। कॉलेज ऐड हो जाने के बाद यहाँ पर प्रिंट फॉर्म का ऑप्शन आता है। यहाँ से दोस्तों जिस कॉलेज में आपका एडमिशन होगा उस समय आपको जो है प्रिंट फॉर्म में जाकर अपने जो है प्रिंट आउट ले लेना होगा और उस प्रिंट आउट को आपके जो है कॉलेज में ले जाकर जमा करना है। सो दोस्तों इस प्रकार से आप बिलासपुर यूनिवर्सिटी में पीजी कोर्स के लिए ऑनलाइन फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। ऐसी ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियो प्राप्त करने के लिए जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके लिए लाते रहते हैं।